वलाज हम आपको बताने जा रही हैं वेटीरियन एक्वेस रीना रोई के बारे में ये तो हमने आपको पहले भी बताया है कि रीना रोई अपने पती मुहसीन खाल से तलाख के बाद बेटी सनम के साथ ही रेती है पहले उनकी बेटी का नाम जन्नत था जब वो कस्टडी मुहसीन खाल से रीना ने तलाख के बाद अपनी बेटी की अपने नाम करवाई तो उन्होंने काफी जादा इस बात को लेकर जोड़ दिया कि वो अपनी बेटी का नाम भी बढ़ देंगी पाकिस्तानी क्रिकेटर एकस हस्बिन मुहसीन खाल से तलाख लेने के बाद रीना अपनी बेटी की साथ ही रह रही है अब उस बेटी का बिवहार कैसा है रीना रॉय के साथ आज हम इसे पर बात करेंगे वन असल रीना अपनी बेटी के बहुत जादा फ्रेंडली है रीना रॉय की बेटी डेब्यू करने वाली है इस तरह की खबरे सालों पहले आई थी हलाकि ये सच साबित नहीं हुआ रीना रॉय की बेटी ने डेब्यू नहीं किया रीना रॉय की बेटी अब काफी बदल चुकी है पहले से काफी डिफरेंट हो चुकी है रीना वैसे तो अपनी फैमिली के साथ बहुत जादा खुश रहती है लेकिन शायद आपको मालूम ना हो रीना रॉय नुटापे की वज़े से जो काफी परिशान रही जिन्होंने फिल्म इंडस्ट्री से भी दूरिया बना दी उन्होंने अपने जिंदगी में कभी किसी भी तरह की तकलीफ ना हो इस बात का खयार रखने के लिए पूरी तरह से अपनी बेटी का हमेशा सपोर्ट किया हर मुश्किल घड़ी में बेटी का सपोर्ट किया है यसे तो रीना रॉय को अपनी बेटी का सपोर्ट भी काफी मिला है लेकिन रिना जो तरह से पहले अपनी बेटी के साथ खुश मिजाज नजर आती थी बेटी के साथ तस्वीर एक चुछ वाती थी मीडिया के बीश आती थी बॉलिवूड के फंक्शन्स को अटेंड करती थी ऐसा अब दल्कुल नहीं होता अब रिना रोय अपनी बेटी के साथ बहुत कम ही नजर आती है वैसे अब बेटी का ब्योहार क्या बतल गया है क्या रिना रोय की बेटी अब अलब तरीके से काम करने लगी है सवाल ये भी है कि सनम खान इस वक्त क्या कर रही है सनम खान के बारे में सोशल मीडिया पर कोई बड़ी अपडेट सामनी नहीं आई है हाँ ये सच है कि सनम खान रिनारॉल की वो बेटी है जो कि लाइम लाइट से पूरी तरह से दूर हो चुकी है नेक्श नाइन ये जून से क्रिप्तिक रिपोर्ट